स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel filmo ki duniya में। आज हम देखने वाले हैं radius फिल्म का एक्सप्लेनेशन, जिसमें दिखाया गया है एक आदमी के पास जो व्यक्ति आता है वह मारा जाता है। ऐसा क्यों होता है वही इस फिल्म में देखने को मिलेगा, तो अंत तक ज़रूर देखें और चैनल पर नए हैं तो ऐसी ही फिल्मों का एक्सप्लेनेशन देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत में एक शख्स को दिखाया जाता है जिसका नाम लियम हार्डविल होता है। उसकी कार का एक्सीडेंट हो जाता है और उसे काफ़ी चोट भी लग जाती है। वो कार से निकलकर पैदल जाने लगता है। रास्ते में उसे एक कार आती नज़र आती है। जैसे ही वो कार उसके करीब आती है, कार सड़क से उतरकर कच्चे रास्ते में रुक जाती है। जब वो उसके पास जाके देखता है तो उसमें बैठी लड़की की मौत हो जाती है और उसकी आंखें पूरी सफ़ेद हो चुकी थीं। लियोम पुलिस को फ़ोन करता है और जब पुलिस उससे उसका एड्रेस और नाम पता करती है तो उसे कुछ याद नहीं होता। वो अपने पर्स से अपना ड्राइविंग लाइसेंस निकालता है, तब उसे पता चलता है कि उसका नाम लियम हार्डविल है। तभी अचानक से एक कौवा उसके पास आकर मर जाता है। ये सब देखकर लियम काफ़ी डर जाता है और वहाँ से भाग जाता है। वो एक रेस्टोरेंट में पहुँचता है जहाँ कई लोग मरे हुए थे। तभी एक कार रेस्टोरेंट के बाहर आकर रुकती है जिसमें बैठे शख्स की भी मौत हो जाती है। वो भागता हुआ वहाँ से चला जाता है और एक घर में पहुँचता है और वहीं रुक रहने लगता है। यहाँ उसे एक सपना आता है कि वो एक बोट में लेटा हुआ है। इसके बाद दिखाते हैं वो दरवाजे को लॉक कर देता है और खुद अंदर बंद हो जाता है। वो वो देखता है उसके घर के बाहर एक आदमी है। वो उसको बोलता है कि तुम यहाँ से चले जाओ, मगर वो नहीं जाता है और उसके करीब आने लगता है। जैसे ही वो उसके पास आता है तो वो आदमी भी मारा जाता है। इसके बाद दिखाते हैं जितने भी लोग मारे गए थे उनके बारे में न्यूज़ में दिखाया गया है। लियम घर के बाहर जाता है तो एक कार उसके पास आने लगती है। वो एकदम से घर में भागने लगता है। लियम काफ़ी दिनों तक उसी घर में रहता है। एक दिन अचानक पुलिस वाले उसकी तलाश में उस घर तक आ जाते हैं। वो उनसे छुपने लगता है। एक पुलिस ऑफिसर उसके पास आ रही होती है, तभी कुछ पक्षी उसके सामने गिरते हैं तो वो ऑफिसर वहाँ से चली जाती है। उसी रात लियम सो रहा होता है तो एक लड़की उसके घर बाहर आती है। वो उसकी आवाज़ से जाग जाता है। यहाँ वो लड़की उसके पास आती है तो उसे कुछ नहीं होता। वो लड़की लियम से पूछती है कि क्या तुम मुझे जानते हो, तो लियम मना कर देता है। यहाँ वो लड़की बताती है कि एक्सीडेंट के वक्त वो भी उसकी कार में थी। उन दोनों को कुछ याद नहीं होता है और वह लड़की अपना नाम भी भूल गई थी। वो दोनों घर के अंदर चले जाते हैं। लियम को कुछ सपने आते हैं जहां वो एक जगह का नाम देखता है। वो दोनों वहां के लिए निकलते हैं। यहाँ वह बताती है कि सभी उसे जैन नाम से बुलाते हैं। वो लोग उस जगह पर पहुंचते हैं जहां एक ब्रिज था।
यहाँ जैन को भी कुछ महसूस होता है। वो देखती है कि यहाँ वो दोनों मौजूद थे और जैन ने एक कागज़ पानी में फेंका था। इसके बाद उन दोनों को कुछ याद नहीं था। वो लोग उस जगह पर जाते हैं जहाँ उनका एक्सीडेंट हुआ था। वहाँ ज़मीन पर एक ब्लैक सर्कल बना हुआ था, पर वो आग लगने से नहीं हुआ था। वो दोनों एक्सीडेंट होने के बाद वहीं मौजूद थे। यहाँ लियम जैन को बताता है कि जो भी कोई उसके पास आता है तो वो मारा जाता है। वो यकीन नहीं करती है। यहाँ लियम कहता है कि वो सब ठीक कर देगा, पर जैन वहाँ से जाने लगती है। एक पुलिस ऑफिसर लियम के पास आकर रुकती है और वो उसे ही ढूंढ रही थी, क्योंकि उन्हें लियम की कार हाईवे पर मिली थी। वो पुलिस ऑफिसर लियम से बात कर रही थी और अभी भी ज़िंदा थी। जैन उससे दूर जाने लगती है और जब वो काफ़ी दूर चली जाती है तो अचानक से पुलिस ऑफिसर मर जाती है। ये देखकर लियम और जैन डर जाते हैं और जैन वहाँ से भागने लगती है। लियम उसे रोकता है और उसे समझाकर अपने साथ ले जाता है। वो लोग एक खाली जगह में जाते हैं। यहाँ लियम एक भेड़ को अपने पास खड़ा करता है और जैन को उससे दूर जाने के लिए बोलता है। वो धीरे धीरे आगे जाती है और उससे दूर होते ही वो भेड़ मर जाता है। यहाँ लियम बताता है कि जब तक हम दोनों साथ रहेंगे तो किसी की मौत नहीं होगी। लियम यहाँ कहता है कि हमें डॉक्टर को दिखाना होगा ताकि हम पुलिस को ठीक से समझा सकें। वो हॉस्पिटल में जाते हैं। डॉक्टर लियम का चेकअप करता है। लियम यहाँ फिर से सपने में खुद को देखता है। इसके बाद उसका सीटी स्कैन किया जाता है, जहाँ नर्स जैन को बाहर जाने को बोलती है तो वो दोनों मना कर देते हैं। यहाँ जैन नर्स के साथ रहती है ताकि वो ज़िंदा रह सके। लियम का स्कैन होता है। लियम और जैन बाहर बैठकर डॉक्टर का इंतज़ार कर रहे होते हैं। यहाँ वो टीवी में देखते हैं कि लियम का नाम पुलिस को पता चल गया है। पुलिस जब उसके घर जाती है तो वहाँ एक लाश मिलती है, जिसकी मौत बाकी लोगों की तरह हुई थी। इसी वजह से लियम को अपराधी मानकर उसकी छानबीन शुरू कर दी है। जैन और लियम हॉस्पिटल से भागने लगते हैं। यहाँ डॉक्टर उन्हें बताता है कि वो नॉर्मल है, तभी पुलिस वाले उन्हें देख लेते हैं। वो भागने लगते हैं, तभी जैन वहाँ कुछ पोस्टर्स देखती है जिसमें उसी की तस्वीर होती है, जिन पर मिसिंग लिखा था। यहाँ जैन को कुछ महसूस होता है जिसमें वो देखती है कि वो उसी ब्रिज पर खड़ी है और उसने वही पोस्टर हाथ में पकड़ा था जो दीवार पर लगा हुआ था। वो पोस्टर ब्रिज से नीचे गिर जाता है और जैन वापस से ठीक हो जाती है, लेकिन जैन और लियम अब अलग हो जाते हैं। लियम लिफ्ट में चला जाता है और जैन बाहर रह जाती है। लियम के साथ लिफ्ट में कई लोग मौजूद होते हैं। लियम लिफ्ट का दरवाज़ा खुलते ही उन सभी को वहाँ से भगा देता है। जैन सीढ़ियों से भागती हुई नीचे जाती है और लिफ्ट के दरवाजे के सामने खड़ी हो जाती है।
लियम के नीचे आते ही वो दोनों हॉस्पिटल से भाग जाते हैं। वो दोनों गाड़ी में सो रहे होते हैं तो लियम वही एक्सीडेंट देखता है। उस वक्त उस कार में उसके साथ जैन भी थी। अगली सुबह जैन कार में बैठी होती है तो न्यूज़ में उसे पता चलता है कि उसका नाम रोज़ डेबूड है और उसका पति सैम डेबूड उसे घर पर बुला रहा है। वो ये बात लियम को बताती है तो लियम उसे जाने को बोलता है और वो वहीं रुकने को कहता है। जैन ऐसा करने से मना करती है और वो दोनों साथ जाते हैं। वो लोग सैम डेबोर्ड के घर पहुँचते हैं। वो उसे अपने साथ ले आते हैं। जैन सैम को सब कुछ बताती है, पर सैम उसकी बातों पर यकीन नहीं करता है। तब लियम जैन से दूर जाता है तो कुछ पक्षी वहाँ मर जाते हैं। तब सैम को उनकी बातों पर यकीन होता है। सैम उन दोनों को एक जगह पर लेकर जाता है ताकि वो सेफ रह सकें और उन्हें वहीं छोड़कर चला जाता है। यहाँ लियम को वही पोस्टर मिलता है जो जैन ने हॉस्पिटल में देखा था। उस पर उसका नाम इली ग्रेसन लिखा होता है। तभी सैम वहाँ आ जाता है और वो उसको बताता है कि तुम्हारी एक जुड़वा बहन थी जो एक दिन अपने काम पर निकली और घर वापस लौट कर नहीं आई। पुलिस को काफ़ी समय तक कुछ सुराग नहीं मिला तो उन्होंने ढूंढना बंद कर दिया, पर तुमने उसे पोस्टर लगाना शुरू कर दिया और अपना काम छोड़कर उसके पीछे भागती रही और पिछले हफ्ते हमारी लड़ाई के बाद तुम घर से भाग गई थी। रोज़ को वो पोस्टर देखती है और फिर कुछ महसूस करने लगती है, जहां वो उस ब्रिज से कूदने वाली होती है। तभी लियम वहां आकर उसे रोक लेता है। वो उसे अपने साथ ले जाता है। तभी रोज़ होश में आ जाती है। रोज़ सैम से कुछ खाने के लिए मांगती है तो वो खाना लेने चला जाता है। वो जब वापस लौट कर आता है तो रोज़ उसे जानने से मना कर देती है, जिससे सैम उस पर गुस्सा करता है। यहाँ लियम को एक तस्वीर दिखती है और वो फिर फ्लैशबैक में चला जाता है, जहाँ लियम रोज़ को उस ब्रिज से कार में लेकर जा रहा होता है। यहाँ वो रोड वन ई देखता है और वापस होश में आ जाता है। लियम और रोज़ वहाँ जाने को बोलते हैं। सैम भी उनके साथ जाने को कहता है। वो लोग मना कर देते हैं, पर सैम गुस्से में घर से बाहर चला जाता है। कुछ देर बाद सैम लौट कर आता है और वो उन्हें जल्दी जाने को बोलता है, क्योंकि उसने पुलिस को फ़ोन किया था ताकि वो उन्हें समझा सके और लियम और रोज़ की मदद कर सके। पुलिस उन्हें गिरफ्तार करने वहां आ रही होती है। वो अंदर ही होते हैं, तभी कुछ ऑफिसर आ जाते हैं। वो लोग सैम रोज़ लियम को गिरफ्तार कर लेते हैं। लियम पुलिस वालों से उन दोनों को साथ रखने के लिए बोलता है, पर वो उन्हें अलग कर देते हैं। उनके अलग होते ही वहां मौजूद पुलिस वाले और बाकी लोग एक साथ मारे जाते हैं। लियम भागता हुआ रोज़ के पास जाता है और वो लोग वहां से भाग जाते हैं। वो एक शॉप पर सामान खरीद रहे होते हैं, तभी टीवी में दिखाया जाता है कि नासा द्वारा कुछ तस्वीरें दिखाई गई हैं जिसमें अलग तरह की बिजली चमक रही होती है और इसका असर पूर्वी तट के किसी इलाके में हुआ है। लियम और रोज़ समझ जाते हैं कि उन दोनों पर उसी बिजली का असर हुआ है। वो वहां से निकल जाते हैं, तभी एक कार उनका पीछा करती है। लियम और रोज़ उसी जगह पर पहुंचते हैं जो लियम ने सपने में देखी थी।
वो लोग वही आराम करते हैं। कुछ देर बाद लियम जंगल में घूमने जाता है। तब रोज़ को घर में एक डायरी मिलती है जिसमें वो देखती है कि उसमें कई लड़कियों की तस्वीरें हैं और वो सभी गायब हो चुकी हैं। उधर लियम एक तालाब में खड़ी एक नाव में जाकर बैठ जाता है, जहां फ्लैशबैक में दिखाया जाता है उसने एक लड़की को बांधकर तालाब में फेंक दिया है। उधर रोज़ को डायरी से पता चलता है कि लियम लड़कियों को फंसाकर उन्हें मार देता है और अगला नंबर उसी का है। वहीं फ्लैशबैक में दिखाते हैं जब लियम और रोज़ कार में जा रहे थे तब लियम रोज़ को बेहोशी का इंजेक्शन देने वाला होता है। तभी रोज़ देख लेती है। उसे रोकने के लिए उनमें हाथापाई होती है और यही कारण था कि उनकी कार का एक्सीडेंट हुआ था। उसी डायरी में उसकी बहन लिली की तस्वीर थी जिसे लियम ने ही मारा था। इसके बाद फ्लैशबैक का सीन दिखाते हैं जब उनकी कार पलटती है तो रोज़ उसमें से निकलकर भागने लगती है। तभी आसमान से बिजली उन दोनों पर गिरती है और ये वही था जिसके बारे में नासा के वैज्ञानिकों ने बताया था। इसके बाद प्रेजेंट डे का सीन दिखाते हैं जहां रोज़ लियम के ऊपर गन पॉइंट करके उससे अपने बहन के बारे में पूछती है तो वो तालाब की तरफ इशारा करता है। रोज़ उसे लाने को बोलती है तो लियम पानी के अंदर चला जाता है पर उसे ऐसे ही छोड़ देती है। इसके बाद वो दोनों घर की तरफ जाते हैं जहां कुछ लोग उन्हें घेर लेते हैं और ये वही लोग थे जो इनकी गाड़ी का पीछा कर रहे थे। वो लोग लियम को मारने लगते हैं। लियम वहां से भागकर कुछ दूरी पर खड़ा हो जाता है। वो धीरे धीरे रोज़ से दूर होने लगता है और दूर होते ही दो लोग मारे जाते हैं। उनमें एक बच्चा होता है जिसने रोज़ को पकड़ रखा था। रोज़ उसे धक्का देकर भागने लगती है तो वो बच्चा उसे गोली मार देता है, पर वो लड़का भी मारा जाता है। लियम रोज़ को गाड़ी में बैठाकर हॉस्पिटल लेकर जाता है। रोज़ को ऑपरेशन थिएटर में लेकर जा रहे होते हैं तभी लियम खुद को गोली मारकर सुसाइड कर लेता है और यहाँ फिल्म का अंत होता है। तो कैसी लगी आपको ये वीडियो कमेंट करके बताएं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।